हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel ideal Dev classes में। स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता है, ideal Dev classes YouTube channel पर हम class5th English की जो वर्कबुक आपको प्रोवाइड की गई मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र के द्वारा लर्निंग आउटकम्स आधारित, उसको लेकर एक सीरीज़ कंटिन्यू चला रहे हैं जिसमें हम एक्टिविटीज़ को आसान भाषा में आपको एक्सप्लेन करते हैं। इसी सीरीज़ की कंटिन्यूटी को मेंटेन करते हुए स्टूडेंट आज हम E415 पर पहुंच चुके हैं। E415 में स्टूडेंट्स आपको अपने आधार पर इंग्लिश में कन्वर्सेशन करने की बात बोली गई है कि यदि कोई भी आपको टॉपिक दे दिया जाए, जैसे जल संरक्षण यानी वाटर कंजर्वेशन, उस पर आप तीन चार मतलब जो लाइंस हैं वो स्टेज में आके या क्लास में सामने आके बोल सकें, क्लास में नहीं तो खुद से ही बता सकें। चाहे वो यदि आप कहीं घूमने गए हैं, जू चिड़ियाघर घूमने गए हैं, तो उसके बारे में भी आप बता सकते हैं। तो उसको लेकर आपको मतलब बोलना कैसे उसके बारे में बताया गया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं आपका जो डेली रूटीन है कि आप कब सोते हैं, कब नहाते हैं, कब खाना खाते हैं, कब स्कूल जाते हैं, कब वापस आते हैं। उसका एक एग्जाम्पल है, जैसे I get up, I get up at six A M, यानी मैं कब उठता हूँ छः बजे। मैं कब बाथ लेता हूँ यानी कब नहाता हूँ सात बजे। आई टेक ब्रेकफास्ट, नाश्ता कब लेता हूँ आठ बजे। आई गो टू वर्क एट, मैं आ, काम करने कब जाता हूँ दस बजे। I come back to home at, यानी मैं होम से कब वापस आता हूँ सात बजे। I take my dinner at, मैं अपना डिनर कब लेता हूँ साढ़े आठ बजे। I go to bed at दस बजे। इस तरीके से आपको अपना रूटीन बताना है, ठीक है। चलो देखते हैं नीचे की तरफ। नीचे एक्टिविटी वन में अपने को डेली रूटीन लिखना था इसी के आधार पर, तो देखो यहाँ पे मैंने आपको लिख के बताया है, ठीक। I take bath at seven A M, breakfast eight A M, go to work भी हो सकता है और वर्क की जगह आप स्कूल लिख देना, ठीक है। I go to school at ten A M, I go to bed at ten P M, ठीक है, कर लोगे। बढ़े नेक्स्ट एक्टिविटी की तरफ। एक्टिविटी टू में आपको क्या है, यहाँ पे एक ट्री दिखाया गया है, ठीक है। अब ट्री को देखने के बाद इंपॉर्टेंस ऑफ ट्री पे या जो भी आपको पिक्चर देख के कुछ समझ में आ रहा हो उसके आधार पे आपको कुछ पैसेज या पैराग्राफ लिखने हैं, ठीक है ना। जैसे ये देखो ये ट्री है, ट्री में बहुत सारी क्या है लीफ बनी हुई है, लीफ यानी पत्तियां बनी हुई हैं, लीफ यानी पत्तियां बनी हुई हैं, बहुत सारी क्या है ब्रांचेस हैं, बहुत सारी क्या है स्टेम है, बहुत सारे क्या है फ्रूट्स हैं, बहुत सारे क्या है फ्लावर हैं, फिर उसकी जड़ें भी हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो पत्तियाँ हैं, अब इसके आधार पे, पेड़ के आधार पे आपको क्या करना है, पूरा पैसेज बनाना है, ठीक है ना। अब पैसेज बनाना है या फिर कोई तीन चार लाइन आप बोल सकते, जैसे इंपॉर्टेंस ऑफ ट्री में ही बना दो, जैसे there are many leaves in tree, है ना, यानी ट्री में बहुत सारी पत्तियां पाई जाती हैं। They gives us flower and fruits, है ना, दे यानी ट्रीज हमें क्या देते हैं, फूल और फल देते हैं, ठीक है।
Trees also help us to prevent soil erosion, यानी ट्री सॉइल इरोजन यानी मृदा जो बह के चले जाती है पानी के साथ, उसके बचाव में भी हमारी मदद करते हैं मृदा संरक्षण में। इस तरीके से हम इसे लिख सकते हैं, ठीक है। नहीं होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं आपको इसका लिख के बता दूंगा, ठीक है। अब नेक्स्ट जो एक्टिविटी थर्ड है, एक्टिविटी थर्ड में आपको अपने स्कूल से रिलेटेड चार पांच शब्द क्या करने हैं, मतलब चार पांच सेंटेंस बोल के बताने हैं, ठीक है। जिसके आधार पर number of students, teacher, classroom, playground, इनका उपयोग करते हुए आपको क्या करना है, आ, मतलब सेंटेंस को लिखना है। अब यदि हम बात करें एक्टिविटी फोर की, तो एक्टिविटी फोर में आपको क्या दिया गया है, मतलब आप यहाँ पर आपको एक पिक्चर दिया गया है जिसमें आपको किसके बारे में बताया गया है, ये मेला टाइप का है जहाँ पे कुछ बच्चे झूला झूल रहे हैं, कुछ बहुत सारे लोग दिखाई पड़ रहे हैं, यही दिखाई पड़ रहे हैं ना, मुझे मतलब ब्लर है लेकिन मैं अंदाज़ा यही लगा पा रहा हूँ, ठीक है। इस पिक्चर को देखते हुए आपको इंग्लिश में चार पांच सेंटेंस लिखना था, तो मैंने यहाँ पे आपको लिख के बताया है, आप अपने मन से भी लिख सकते हो, पहले मन से लिखने की कोशिश करना, नहीं समझ में आया तो इसे देख लिखना। फेयर, फेयर यानी मेला। अब fair is generally the gathering of people for interment entertainment purpose, यानी जो मेला होता है वो जनरली किसकी गैदरिंग होती है, लोगों की, किस पर्पस के लिए, मनोरंजन के पर्पस से। Children enjoy fair very much as there are many activities for them. जो बच्चे हैं वो इसे इसे बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि बहुत सारी एक्टिविटीज़ वहाँ पे चलते रहती है। दे आल्सो एंजॉय स्विंगिंग, यानी उन्हें झूला झूलना भी अच्छा लगता है। स्विंगिंग यानी झूला झूलना, एक्टिविटीज़ यानी गतिविधि, फेयर यानी मेला, इंटरटेनमेंट यानी मनोरंजन, गैदरिंग यानी इकट्ठा होना, ठीक है। आ गया समझ? ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारे एक्सप्लेन करने का तरीका अच्छा लग रहा होगा। यदि आपको इस एक्टिविटीज़ या किसी भी एक्टिविटी से संबंधित इंग्लिश में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में बताना, मैं आपके डाउट मतलब अच्छे से हल करने की कोशिश करूँगा, उनके मैं आंसर करूँगा, और उससे रिलेटेड मुझे यदि अलग से वीडियो बनाना पड़ेगा तो वो मैं वो भी बना दूंगा, ठीक है। आपने अभी तक यदि हमारे YouTube channel ideal Dev classes को सब्सक्राइब ना करा हो तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना ना भूलना, और यदि आपको हमारे एक्सप्लेन करने का तरीका अच्छा लगता है तो अपने वीडियो लेक्चर को दोस्तों के साथ शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर के साथ, अगली नई सीरीज के साथ। तब तक आप मन लगाकर पढ़ाई कीजिए और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। ओके।